हेलो फ्रेंड्स, Khao Pio की आज की वीडियो में हम आपको सिखाने जा रहे हैं peda recipe. ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और ये बहुत टेस्टी भी लगते हैं। इसके लिए हमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। इसके लिए चाहिए हमें मिल्क पाउडर, बादाम, दूध, इलायची पाउडर और पाउडर शुगर। अब हम सबसे पहले अपनी गैस ऑन कर लेते हैं और अपना फ्राई पैन चढ़ा देते हैं। अब हम इसमें दो चम्मच देसी घी डाल लेते हैं। हमने अपनी गैस को स्लो रखा हुआ है। घी हमारा मेल्ट हो गया है। जो हमने अब एक कप मिल्क पाउडर लिया था वो ऐड करते हैं और जो एक चौथाई कप पाउडर शुगर ली थी अब वो ऐड करते हैं। अब इसको ठीक से चलाते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा दूध भी ऐड कर लेते हैं। हमने इसको नॉनस्टॉप चलाते रहना है ताकि हमारा बैटर नीचे ना लग जाए। दूध हमने थोड़ा-थोड़ा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। आप अपनी गैस का ध्यान रखिए कि गैस तेज ना हो। अब हम इसमें छोटी इलायची पाउडर डालते हैं। मुझे ज़्यादा पाउडर पसंद है, आपको कम पसंद है तो आप कम डालें। इस बैटर को हमने जब तक चलाना है जब तक ये बर्तन का तला छोड़ ना दे। देखिए हमारा जो बैटर है वो इकट्ठा होना शुरू हो गया है, तो हमारा बैटर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। बैटर हमारा थोड़ा ठंडा हो गया है। सबसे पहले हम अपने हाथ पर थोड़ा सा देसी घी लगा लेते हैं। ये मैंने बिल्कुल छोटे नींबू से भी कम थोड़ा सा बैटर लिया है। गोल गोल करके एक लड्डू सा बनाती हूँ और फिर उसको थोड़ा सा चपटा करके उसमें हम बादाम लगा देते हैं। देखिए हमारा पेड़ा तैयार है। इसे प्लेट में रखते हैं। ऐसे ही हमने अपने बाकी सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। पेड़ा बनाने में बहुत देर नहीं लगती है और ये बहुत स्वाद भी लगते हैं और बहुत कम समय में और बहुत कम चीज़ों से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देखिए हमारे पेड़े तैयार हो गए हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो आप भी इनको अपने घर पर बनाइए, इंजॉय कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बेल आइकन को जरूर दबाइए जिससे मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले। हम ऐसे ही नए-नए वीडियो लेकर आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय।